Hello everyone, very good evening to all of you. आप सभी का EXAM HUNT में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप सभी की पढ़ाई? और आज हम जुड़े हैं क्लास सिक्स के हिस्ट्री ट्वेल्व के साथ। तो इसका शीर्षक है इमारतें, चित्र और किताबें। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु आपके लिए रखे गए हैं। तो आज हम सबसे पहले जानेंगे लोह स्तंभ के बारे में। तो ये लोह स्तंभ कहाँ है फ्रेंड्स? तो ये महरौली में है, दिल्ली में। और कुतुब मीनार के परिसर में खड़ा लोह स्तंभ करीब 1500 साल पुराना है। इसकी ऊंचाई बहत्तर मीटर और वजन तीन टन से भी ज़्यादा है। इस पर खुदे अभिलेख है पर चंद्र नाम के एक शासक का जिक्र है जो संभवतः गुप्त वंश के थे। इस पे जो अभिलेख लिखे हुए थे, खुदे हुए थे, वो चंद्र नाम के एक शासक के थे और इसका जिक्र गुप्त वंश में हुआ है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे स्तूप के बारे में। स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है टीला फ्रेंड्स, यानी टीला बना हुआ और विभिन्न आकार के, कभी गोल या लंबे तो कभी बड़े या कभी छोटे। प्राय सभी स्तूपों के भीतर एक छोटा सा डिब्बा रखा रहता है। इन डिब्बों में बुद्ध या उनके अनुयायियों के शरीर के अवशेष जैसे दांत, हड्डी, राख या उसके द्वारा प्रयुक्त कोई चीज़ या कोई कीमती पत्थर अथवा सिक्के रखे जाते हैं। इस डब इस डिब्बे को धातु मंजूषा कहते हैं, यानी जो डिब्बे जिसपे बुद्ध या उसके अनुयायियों के शरीर अवशेष शरीर के अवशेष रखे जाते हैं और कीमती पत्थर और सिक्के रखे जाते हैं, उसे धातु मंजूषा कहा जाता है। प्रारंभिक स्तूप धातु मंजूषा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता है। बाद में टाइल को ईंटों से ढक दिया जाता है और बाद के काल में उस गुंबदनुमा ढांचे को तराशते हुए पत्थरों से ढक दिया जाता है। ठीक है, तो ये था स्तूप के बारे में, धातु मंजूषा के बारे में फ्रेंड्स। अब हम पढ़ेंगे प्रदक्षिणा पथ के बारे में। तो स्तूप के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए जो पथ बना हुआ रहता है उस पथ को प्रदक्षिणा पथ कहते हैं। अब हम देखेंगे वेदिका के बारे में कि वेदिका क्या है। तो प्रदक्षिणा पथ को घेरने के लिए जो रेलिंग बनी हुई रहती है वो रेलिंग ही वेदिका कहलाती है। यानी वेदिका में प्रवेश द्वार बने होते हैं। रेलिंग और तोरण प्राय मूर्ति कला की सुंदर कलाकृतियों से सजे होते हैं। यानी जो रेलिंग बनी हुई रहती है उसी रेलिंग में प्रवेश द्वार जैसा बना हुआ रहता है, उसे ही क्या कहते हैं तो वेदिका कहते हैं। प्रारंभिक स्तूपों ईंटों के संभवतः अशोक के ज़माने में रेलिंग और प्रवेश द्वारा जोड़े गए थे। यानी प्रारंभिक जो स्तूप थे वो ईंटों के बने हुए थे। अब हम पढ़ेंगे मंदिर के बारे में। तो मंदिर में विष्णु, शिव, दुर्गा जैसी देवी देवताओं की पूजा पाठ की जाती है। अन्य भी बहुत सारे प्रमुख देवी देवता हैं जिनकी पूजा की जाती है। मंदिरों का महत्वपूर्ण भाग गर्भगृह होता है, जहाँ मुख्य देवी और देवताओं की पूजा मूर्ति रखी जाती है। इसी स्थान को पुरोहित धार्मिक अनुष्ठान करते हैं। यानी जो गर्भगृह होता है फ्रेंड्स, वहीं पे देवी देवताओं की मूर्ति रखी जाती है और इसी स्थान पर पुरोहित धार्मिक अनुष्ठान करते हैं। अब हम पढ़ेंगे शिखर के बारे में। तो गर्भगृहों में ऊपर काफ़ी ऊंचाई पर किया गया निर्माण, यानी शिखर पर ये सबसे ऊंचाई पर बना हुआ एक आ, जैसे।
किसी भी मंदिर के ऊपर में आपके ध्वजा रहती है ना, वहाँ पे एक छोटा सा शिखर टाइप का बना हुआ रहता है, उसे शिखर कहते हैं। मंडप यह एक प्रकार का सभागार होता है जहाँ लोग इकट्ठे होते हैं। उत्तर प्रदेश के भीतर गांव में आरंभिक मंदिर है। यह लगभग 1500 साल पहले पक्की ईंटों तथा पत्थरों से बनाया गया था। अब हम पढ़ेंगे एकाश्मिक मंदिर के बारे में, यानी महाबलीपुरम मंदिर के बारे में। यह मंदिर एक, एक ही विशाल मंदिर पहाड़ी को तराश कर बनाया गया है, इसलिए इसे एकाश्म कहा गया है। मीन्स एक ही विशाल मंदिर, एक ही पहाड़ी को तराश कर बनाया गया है, इसलिए एकाश्म कहा गया है। एकाश का मतलब सिर्फ एक। अब हम पढ़ेंगे ऐहोल का दुर्गा मंदिर। तो यह लगभग 1400 साल पहले बनाया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, स्तूप तथा मंदिर किस तरह बनाए जाते हैं अब इसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो स्तूप तथा मंदिरों को बनाने की प्रक्रिया में कई अवधारणाएं आती थी। इसके लिए काफ़ी धन खर्चा होता था। आमतौर पर राजा या रानी ही इन्हें बनवाने का निश्चय करते थे। इसकी सजावट के लिए पैसे देने वालों में व्यापारी, कृषक, माला बनाने वाले, इत्र बनाने वाले, लोहा, सुनार तथा ऐसे कई स्त्री पुरुष शामिल थे जिनके नाम खंभों, रेलिंगों तथा दीवारों पर खुदे हुए रहते थे। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे चित्रकला के बारे में। तो सैकड़ों साल पहले बौद्ध भिक्षुओं के लिए विहार बनाए गए थे। इन गुफाओं के अंदर अंधेरा होने की वजह से अधिकांश चित्र मसालों की रोशनी से बनाए गए थे। ये रंग पौधों तथा खनिजों से बनाए गए और यह 1500 साल बाद भी चमकदार हैं। कलाकार अज्ञात है क्योंकि फ्रेंड्स उस टाइम जिसने बनाया होगा उसके बारे में कोई आ, कुछ भी जानकारी नहीं मिली, ना ही उस, उनके बारे में कोई अवशेष मिला, इसी के लिए कलाकार जो थे वो अज्ञात हैं। अब हम पढ़ेंगे पुस्तकों की रचना के बारे में। तो शिल्पदिकारम करीब 1800 साल पहले सतनार द्वारा लिखा गया था। यह तमिल में लिखा गया है। इसमें कोवलम एवं माधवी की बेटी की कहानी है। अब हम पढ़ेंगे मेघदूत के बारे में। तो इसकी रचना किसने की थी? तो मेघदूत की रचना कालिदास ने की थी। पुराण क्या है? तो पुराण इसका शाब्दिक अर्थ है प्राचीन या पुराना। पुराण से ही पता चलता है कि पुराना होगा, तो इसका इसलिए इसका शाब्दिक अर्थ प्राचीन या पुराण कहा गया है। पुराणों में विष्णु, शिव, दुर्गा, पार्वती जैसी देवी देवताओं से जुड़ी कहानियां हैं, इनकी पूजा की विधियां हैं तथा इनके बारे में सारी जानकारियां हैं। इसके अतिरिक्त इनमें से संसार की सृष्टि और राजाओं के बारे में कहानियां हैं। अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं जिसे सब इन्हें सुन और समझ सके। स्त्रियां शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी वे भी ऐसे सुन इन्हें सुन सकते थे। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे। महाभारत करीब 1500 साल पहले पुराणों और महाभारत महाकाव्य को व्यास नामक ऋषि ने संस्कृत में संकलित किया था। महाभारत में ही भगवत गीता भी है। महाभारत कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध की कहानी है। युद्ध का उद्देश्य पूर्व वंश की राजधानी हस्तिनापुर की गद्दी प्राप्त करना था। यानी ये जो महाभारत का युद्ध था ये क्या था? तो इसका उद्देश्य था पूर्व वंश की राजधानी हस्तिनापुर की गद्दी को प्राप्त करना। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स रामायण के बारे में। तो संस्कृत रामायण के लेखक वाल्मीकि माने जाते हैं। इनमें कौशल के राजकुमार राम, पत्नी सीता के अपहरण, लंका के राजा रावण द्वारा के बाद लड़ाई और अयोध्या लौटने की कहानी है। अब हम जानेंगे विज्ञान की पुस्तकों के बारे में। तो गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने संस्कृत में आर्यभट्टियम नामक पुस्तक लिखी है। इसमें लिखा है कि दिन व रात पृथ्वी की अपनी दूरी पर चक्कर काटने की वजह से होती है। ग्रह के ग्रहण के वैज्ञानिक तर्क विधि की वृत्त की परिधि की मापन की विधि लिखी हुई है। यानी इसमें क्या क्या है? तो ग्रहण के वैज्ञानिक तर्क हैं, वृत्त की परिधि की मापन की विधि आदि लिखी गई हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम पढ़ेंगे अन्यंत्र चीज़ों के बारे में, जिसमें कागज़ के बारे में है। तो कागज़ का आविष्कार करीब 1900 साल पहले काई लून नाम के व्यक्ति ने चीन में किया है और करीब 1800 साल पहले यह बगदाद में पहुंची। फिर बगदाद से यह यूरोप, अफ्रीका, एशिया के अन्य भागों में फैल गई। भारतीय उपमहाद्वीपों में भी कागज़ की जानकारी बगदाद से आई है, यानी हमें बगदाद से ही कागज़ के बारे में जानकारी प्राप्त हुई है। अब हम जानेंगे कुछ महत्वपूर्ण तिथियों के बारे में जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्तूप का निर्माण की शुरुआत कब हुई थी? तो तेईस सौ साल पहले हुई थी। अमरावती की जो अमरावती है इसका, तो ये 2000 साल पहले, कालिदास 1600 साल पहले, दुर्गा मंदिर का उल्लेख 1400 साल पहले, लोह स्तंभ, भीतरगांव मंदिर, अजंता की चित्रकारी, आर्यभट्ट, इन सब का उल्लेख 1500 साल पहले से मिलता है। तो फ्रेंड्स, आपको आज की वीडियो कैसी लगी बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आप कमेंट करके आप बता सकते हैं। और अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ बिल्कुल शेयर करें। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आपको आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाएगी। और अगर आपने अभी तक हमारे सोशल मीडिया हैंडल से नहीं जुड़ा है तो आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल से जुड़ सकते हैं, जिसमें आप टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज से जुड़ सकते हैं। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी गई है। तो आपका हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, thank you for watching.